वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। अजीब लगा ना? बिल्कुल यही फीलिंग्स होती है जब हमारे फेवरेट कैरेक्टर्स की आवाज बदल दी जाती है। हॉलीवुड मूवी में बहुत से ऐसे कैरेक्टर्स हैं जो इंडिया में उनके हिंदी आवाज की वजह से ज्यादा फेमस हुए और जिन्हें हम बहुत सालों से देखते और सुनते हुए आ रहे हैं, और अगर उनकी आवाज चेंज कर दी जाए तो कहीं ना कहीं पे हमें थोड़ा सा ऑड फील होता है। आज हम बात करने वाले हैं हॉलीवुड के ऐसे ही दस कैरेक्टर्स की जिनकी आवाज कभी भी चेंज नहीं होनी चाहिए। लेकिन हाँ, रुकिए जरा, सरकार ने भले ही कुछ चाइनीज एप्लीकेशन बंद कर दिए हो, लेकिन डरने की क्या बात है। लॉकडाउन में बहुत से लोगों ने सिर्फ गेम्स खेल के पैसा कमाया है, वो भी इंडियन वेबसाइट से, हाँ गेम्स ऑफ से। बड़ी बात यह है कि ये लोग गेम खेलने के पैसे भी दे रहे हैं। उससे भी बड़ी बात यह कि आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत भी नहीं है। बस मोबाइल पे गेम्स ऑफ डॉट कॉम खोलो, फ्री गेम्स खेलकर आसानी से कभी सौ, कभी पचास रुपए, कभी स्मार्टफोन, कभी लैपटॉप जीतो। जीते हुए पैसे सीधे पेटीएम पर निकालो या अपना मोबाइल रिचार्ज कर लो। मतलब मोबाइल पे टाइम पास भी और टाइम पास से कमाई भी। तो नंबर दस पर है Antman. ये कैरेक्टर सुपर हीरो होने के बावजूद थोड़ा कॉमिक भी है और voice actor mister Sahil Vaid की शार्प आवाज इस कैरेक्टर पर टोटली सूट होती है।
मैं Antman हूँ।
Antman?
क्यों, मेरे बारे में कभी सुना नहीं क्या? कैसे सुनोगे, मार्केट में नया हो ना।
नंबर नौ पर है Bond, James Bond. James Bond की मूवीज बनना जब से स्टार्ट हुआ है तब से लेकर अभी तक हर James Bond की आवाज हमेशा से बने हुए हैं मिस्टर Shaktee Singh जी।
नाम है बॉन्ड, James Bond.
नंबर आठ पर है एवेंजर्स के सबसे छोटे super hero friendly neighbourhood Spiderman. और जब Vaibhav Thakkar इस कैरेक्टर को अपनी आवाज देते हैं तो ऐसा लगता है कि टॉम हॉलैंड खुद हिंदी में बात कर रहे हैं।
अगर शहर ही नहीं बचेगा तो शहर बचाने वाला Spiderman किस काम का?
जानता हूँ फिल्मी डायलॉग लग रहा है, पर आप समझ गए ना मैं क्या कह रहा हूँ।
नंबर सात पर है सबसे तगड़े और गुस्से में लाल के बजाय हरे हो जाने वाले मिस्टर ब्रूस बैनर, या कहे The Hulk. और इतने तगड़े कैरेक्टर को तो आवाज भी तगड़ी ही होनी चाहिए।
फिर मुझे लगा कि हल्क मेरा दर्द नहीं दवा है।
अट्ठारह महीने लैब में काम किया, बैनर का दिमाग और हल्क की
बॉडी को एक किया, और अब देखो मेरी तरफ।
नंबर छह पर है डीसी यूनिवर्स के सबसे फेमस सुपर हीरो Batman. और फिर से एक बार समय जी की आवाज इस कैरेक्टर पर सबसे ज्यादा सूट होती है।
जिस तरह तुम अंडरवर्ल्ड से लड़ रहे हो, यकीन मानो वैसी कानूनी लड़ाई गौतम
तुमने बरसों से नहीं देखी। अगर किसी ने ये देख लिया तो सब कुछ खत्म हो जाएगा।
नंबर पांच पर है Captain Jack Sparrow, played by mister Johnny Depp. और हर जैक स्पैरो का फैन चाहेगा कि अगर इसका सिक्स्थ पार्ट आए तो इस कैरेक्टर को हिंदी में मिस्टर Rajesh Khattar ही डब करे।
ए भाई स्पैरो। जी हुजूर। क्या ख्याल है, रस्सी की हालत कैसी लग रही है?
जी हमरे को तो ठीक ही लग रही है। बकवास, ना तो ये ठीक है ना ही सही, समझे? ना तो ये काम की है ना ही लंबी, बल्कि मैं तो कहूंगा ये घटिया है।
नंबर चार पर है आयरन मैन। I know कि मार्वल यूनिवर्स के हिसाब से आयरन मैन कैरेक्टर की डेथ हो चुकी है, पर बात करें रॉबर्ट डाउनी जूनियर की तो एंड गेम के बाद आई इनकी फिल्म डॉक्टर डू लिटिल में भी Rajesh Khattar जी की ही आवाज थी। लेकिन अगर कहीं कोई चमत्कार हो जाए और आयरन मैन की कोई सिंगल मूवी आए या कोई कैमियो दिखाया जाए तो मैं चाहूंगा कि उस कैरेक्टर को राजेश सर ही अपनी आवाज दे।
हम एवेंजर्स हैं, हम चाहे किसी भी चोर उचक्के को पकड़ते रहें, लेकिन वहां जो दूसरी दुनिया में है वो सबसे बड़ा खतरा है।
अब बात करते हैं टॉप तीन कैरेक्टर्स की। उप्स, सॉरी, हाँ देखो, अभी मैंने गेम्स ऑफ पे टूर्नामेंट खेला था और उसके पैसे भी आ गए। <laughs> नंबर तीन पर है the god of thunder Thor. Ragnarok से एंड गेम तक एक्टर मिस्टर गौरव चोपड़ा ने अपनी बैरीटोन दमदार आवाज से इस कैरेक्टर को और भी तगड़ा बना दिया था और बहुत से लोग चाहेंगे कि थोर के सभी मूवीज में या एक्टर क्रिस हेम्सवर्थ के आने वाले मूवीज में गौरव सर ही अपनी आवाज दे।
पता है मेरी उम्र पंद्रह सौ साल है और उससे डबल गिनती के दुश्मनों को मारा है मैंने, जो मेरे खून के प्यासे, लेकिन आखिर में मरे वो ही। मैं जिंदा हूं क्योंकि किस्मत यही चाहती।
मैं जिंदा हूं क्योंकि किस्मत यही चाहती है। थानोस मेरे दुश्मनों की लिस्ट में बस एक नया नाम है और आखिर में वो भी मेरे बदले की आग में जल के राख हो जाएगा।
नंबर दो पर है मिस्टर Nick Fury. इस कैरेक्टर को इतना ज्यादा हमने सुना है ना कि किसी दूसरे की आवाज इन पर हम इमेजिन भी नहीं कर सकते।
इरादा था कि दुनिया भर के सुपर हीरोज को साथ लाया जाए ताकि जब जरूरत पड़े तो वो वो जंग लड़ सकें जो हम कभी नहीं लड़ पाएंगे।
अब बारी है नंबर एक की। मुझे पता है बहुत से लोगों ने ऑलरेडी गेस किया हुआ है। जी हां, नंबर एक पर है hero cum anti hero cum villain cum super hero Deadpool. Deadpool two जब आई थी तो आपको पता ही है कि कितना बड़ा बवाल मचा था, लेकिन अगर इसका नेक्स्ट पार्ट आता है तो हर कोई चाहेगा कि Sanket Mhatre फिर से एक बार इस कैरेक्टर को अपनी आवाज दे।
आप शायद सोच रही हैं, मेरे बॉयफ्रेंड ने तो कहा था ये एक सुपर हीरो मूवी है, पर उस लाल बंदे ने दूसरे बंदे का सीख कबाब बना दिया।
तो हाँ, मैं सुपर हूँ, पर मैं हीरो नहीं हूँ।
गेम्स ऑफ डॉट कॉम पे पैसे बट रहे हैं, इंडिया के ही पैसे हैं, इंडिया में ही रहेंगे। जाओ खेलो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।